कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्योक शिष्ट्रा और आज मैं अपनी वीडियो लेक्चर सीरीज जोग्राफिक क्लास 6 चैप्टर 3 को कंडिनियो करूंगा ठीक है तो आयो चलू करते हैं तो यह देखिए आपको लग रहा हुआ कि ता भारी सा मैंने क्या बना दिया डाइ सब्सक्राइब तो इसको समझना पड़ेगा तो मैं आपको समझाता हूं कि यह डाइग्राम पूरा बताता क्या और इस डाइग्राम को आप पहलोगे ना तो आपको आगे जो लिखा हुआ है वो पहलने की ज़रत नहीं पड़ेगी ठीक है अब देखें क्या है कि हमारी जो सनलाइट है ठीक है यह सनलाइट है अब यह मत सोच लेना कि यह चारों अलग अलग अर्थ है नहीं यह चारों सेम ही अर्थ है ठीक है अभी इनकी पोजिशन अलग अलग है ठीक है यह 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 चोटी रात होती है जो कि most probably कल ही था ठीक है आज मैं record कर रहा हूं 22 जुन को तो यह हां कल ही था ठीक है 21 जुन को तो आपने ध्यान दिया होगा कि क्या थी उस दिन दिन बहुत बड़ा होता है और रात बहुत छोटी होती है ठीक है तो देखिए अब क्या है कि यह अर्थ हमार क्या करेगा ज्यादा लाइट मिलेगी इसको ठीक है क्यों क्यूंकि यह जैसे कोई चीज जैसे हो जुग जाय तो यह वाला पोर्षं भी तो आगया उप नीचे वाले कहा यहाला प्रॉडर पर्षं लृफं पिछे चला गया और यह आगे आगे आ तो इस वाले पॉर्षं क आगे रहेगा तो उसको जादा light मिलेगी और at the same time आपका जो southern hemisphere है वो देखे ये जुका हुआ है मतलब ये जो portion है southern hemisphere का मालीजे मैं ऐसे line खेचता हूँ तो ये वाला देखे ये जो portion है southern hemisphere का ये वाला ये तो light नहीं मिलेगी इसको तो ये क्या हो गया इसमें क्या रहेगा आपका winter रहेगा ठीक है तो summer solistics में आपका क्या रहता है summer रहता है northern hemisphere में और winter रहता आपका southern hemisphere ठीक है और जो light यहाँ पर पढ़ती है वो कहाँ पर पढ़ती है tropic of canker ठीक है अब देखिए अब जब 6 महीने बाद क्या होगा ये देखिए continuously अब अर्थ भूमती भी रहेगे तो यहाँ पर क्या है पोल्स पर continuously same चीज रहेगा for an year ठीक है एक साल पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर क्या है पूरी light पढ़ रहे है दिन और रात तो यहाँ पर हो रहे हैं लेकिन यहाँ पर क्या है नहीं हो रहा है ना यहाँ पर एक ही चीज जो है वो छे महीने लिए आपकी constant मनी रहती है ठीक है constant मतलब जो चेंज ना हो अब क्या है और हाँ यह जो मैंने यह बना रहा है यह और कुछ नहीं है बस इस डारेक्शन को बता रहा कि अर्थ ऐसे गूम रही है ठीक है अब अगले आते हैं विंटर तो देखें विंटर समेस्टिक्स में आप तब 22 डिसमबर लिया ज आगया ठीक है northern hemisphere और southern hemisphere अब sun के आगए आगया है ठीक है यह southern hemisphere वाला पार्ट क्या है ज्यादा वो sun के आगया आगया तो अब इसको ज्यादा light मिल रही है और northern मतलब southern hemisphere को ज्यादा light मिल रही as compared to northern hemisphere इसलिए अब आपका winter solustics में northern hemisphere में ठंडी रहती है और southern hemisphere में गर्मी रहती है ठीक है और यहां की जो condition है वो भी change हो जाती है ठीक है क्योंकि अब देखिए यहां पहले क्या हो रहा था इस पोल को north pole को continuously 6 महीने light मिल रही थी अब यहां प देखिए यहां पर इस case में winter के case में जो light fall करती है वो कहां करती है ट्रॉपिक ओफ कैप्रिकॉन पर ठीक है तो कहा light fall करेगी ट्रॉपिक ओफ कैप्रिकॉन पर अब देखिए यह दोनों जो बचगे इनका क्या है इनका यह है कि जब sunlight पढ़ती है तो normally क्या है सारे पर ठीक है लाइट ऐसा नहीं कि कम जादा हो रही है जैसे कि यहां पर आपकी हो रही थी तो यहां पर देखिए जब यहां पर जब क्या बोलते हैं आपका 23 September वाले टाइम पर रहता है आपका अर्थ तो northern hemisphere में आपका क्या रहेगा autumn season रहता है ठीक है और southern hemisphere में आपका क्या रहत है spring रहता है अब क्या है कि अर्थ जब घूमती है फिर winter आता है फिर जब यहां पर आजाता है आपका वापस तो यहां पर देखिए क्या हो जाता है यह switch हो गया switch मतलब उल्टा हो गया जहां पहले southern hemisphere में प्रिंग था अब किसमें चला गया northern hemisphere में और जो autumn आपका northern hemisphere था वो क मैं अब इसके साथ अपनी वीडियो का end कर रहा हूं और यह chapter भी अब इस वीडियो के साथ खतम हो गया है और इसमें कुछ भी नहीं है इस chapter में अलग से ठीक है जो आपको पढ़ना पड़े तो चलिए तब तक के लिए जब अगली वीडियो लागते हैं तब तक आप आराम करिए और इस वीडियो के नोट्स बना लीजे अगर आपको चाहिए कि क्या बोलते हैं आपको ज्याला टाइम तक आज रहें नोट्स बना लीजे आप वीडियो को पॉस्ट कर सकते हैं और आपको यह सारा दिख जाएगा ठीक है तो हमारे चैनल को लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आपको हमारी वीडियो मिलती रहें ठीक है तो ऐसा मत सोचिएगा कि यह जो वीडियो हम बनाते हैं कि अवर 6th class के लिए या कोई competition exam करोगे वहाँ पे यह normal question आही जाते हैं जैसे डेली पुलिस में हाल फिलाल में भी आया था कि आपका 22 December ठीक है तो यह सारा आपके exams में भी आते हैं ठीक है चलिए तब तक के लिए जैहिन